नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कलाइयाँ और फोर आर्म्स को कैसे मजबूत करेंगे। दोस्तों, जब हाथों की आर्म्स की एक्सरसाइज की बात हम करते हैं तो अधिकांशतः लोग बाइसेप और ट्राइसेप पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि बाइसेप और ट्राइसेप के अलावा आपके जो फोर आर्म्स हैं, कलाइयाँ हैं, इनको भी स्ट्रॉन्ग करना बहुत ही ज़रूरी है। बिकॉज फोर आर्म्स यदि आपका मजबूत रहेगा तो हैवी से हैवी लेकर वेट जो है आप उसको उठा सकते हैं। इसलिए फोर आर्म्स को मजबूत करना बहुत ही ज़रूरी है। फोर आर्म्स को मजबूत करने के लिए रिस्ट कर्ल करना, रिस्ट कर्ल को कर सकते हैं। रिस्ट कर्ल दो साइड से किया जा सकता है, एक रिवर्स रिस्ट कर्ल और एक जैसे अभी हो रहा है। ये दोनों रिस्ट कर्ल्स करके आप फोर आर्म्स को, कलाइयों को मजबूत बना सकते हैं। इसके अलावा रिवर्स रिस्ट कर्ल करके भी आप फोर आर्म्स को मजबूत मजबूत बना सकते हैं। आप इसके लिए डंबल का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके अलावा बारबेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन दोनों में से किसी एक इक्विपमेंट का इस्तेमाल करके आप इसको कर सकते हैं। अगर घर पर हैं तो ब्रिक्स वगैरह है या थोड़ा बहुत कोई भारी चीज़ है तो उसको उठा के आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों है कि बैक रिस्ट कर्ल कर सकते हैं। हाथ को पीछे की ओर ले जाकर आप इसको रिस्ट कर्ल जैसे किया जा रहा है उस तरह से आप बारबेल या डंबल को लेके आप कर सकते हैं, जिससे हाथों की जो मजबूती है, पकड़ है, ये हमारी मजबूत हो जाती है। फोर आर्म्स जो है वो चौड़ा हो जाता है। या किसी भारी भरकम सामान को या डंबल को लेकर हम कैरी करेंगे तो उससे हमारी हाथों की पकड़ जो होती है वो काफ़ी मजबूत होती है। इसके अलावा आप किसी हैवी वेट को ट्विस्ट भी कर सकते हैं। रिस्ट को ट्विस्ट करके भी हम इस फोर आर्म्स को मजबूत कर सकते हैं। तो फोर आर्म्स को मजबूत करने के लिए पुशअप भी है, फिंगर पुशअप जिसको कह सकते हैं, फिंगर टेप पुशअप, उसको आप यूज करके आप फोर आर्म्स को मजबूत कर सकते हैं। उंगलियों में मजबूती, स्ट्रेंथ ला सकते हैं आप उस पुशअप के दौरान। तो ये कुछ तरीके हैं, इसको आप वीडियो को आप पूरे एंड तक देखिएगा। ये भी रिवर्स रिस्ट कर्ल है और इसको आप ट्विस्ट करके फोर आर्म्स को मजबूत कर सकते हैं। देखिए कितना ये फाइव के जी का डंबल है और इससे ये रिवर्स ट्विस्ट किया जा रहा है। तो इस तरह से आप छोटा-छोटा इक्विपमेंट लेके आप फोर आर्म्स कलाइयों के लिए एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। इसमें देख सकते हैं फिंगर पुशअप है ये, इसकी मदद से आप अपने उंगलियों में स्ट्रेंथ और जो आपका ग्रिप है, पकड़ है, उसको आप मजबूत कर सकते हैं।
तो ये कुछ एक्सरसाइज हैं जिनकी मदद से आप अपने फोर आर्म्स और कलाइयों को मजबूत कर सकते हैं और ताकि आप बाइसेप और ट्राइसेप में हैवी वेट को भी यूज कर सकते हैं। बिकॉज़ हम बाइसेप और ट्राइसेप पर ज़्यादा फोकस करते हैं और बाइसेप ट्राइसेप के लिए जब वेट हम लेते हैं तो हमारे कलाइयों में दर्द होना चालू हो जाता है। इसलिए कलाइयों में फोर आर्म्स में का भी एक्सरसाइज करना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ तक कि हैंड स्टैंड यदि हम होते हैं तो उसके लिए हमारे उंगलियों में और पंजों में और फोर आर्म्स में मजबूती होना बहुत ही ज़रूरी है। शोल्डर और बाइसेप और ट्राइसेप में मजबूती आने के बावजूद भी हम हैंड स्टैंड सही तरीके से बैलेंस नहीं कर पाते हैं। उसका मेन रीज़न है कि आपकी कलाइयाँ जो हैं वो मजबूत हो जाती हैं, मजबूत नहीं होती हैं और इनको मजबूत करने के लिए फोर आर्म्स का एक्सरसाइज करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आई थिंक दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और फोर आर्म्स को आप ट्राई कीजिएगा, ट्राई करके मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि ये जो कुछ एक्सरसाइज मैंने बताया वो कैसा है, सही है या नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं शो करूँगा फोर आर्म्स और अभी जो एक्सरसाइज करने के बाद फोर आर्म्स है, देख लीजिए कितना ज़बरदस्त कटिंग्स निकल के आ रहा है उसमें। और इस तरह करके आप कलाइयों को मजबूत कर सकते हैं, कलाइयाँ देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा और वीडियो को सपोर्ट करने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।